Hello everybody, welcome to definitesuccess Pathshala और मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर। एंड ये वो प्लेटफॉर्म है जहां पर सक्सेस बिल्कुल डेफिनेट है। और इसी के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का सेशन, जो कि है हमारी क्लास टेंथ की इंग्लिश बुक First Flight से, जिसका Chapter 1 है a letter to god. और इसी चैप्टर के आज हम कवर करने वाले हैं Multiple Choice Questions यानी कि MCQs। कुछ नहीं होता इसमें, बहुत सिंपल है, एक क्वेश्चन रहता है एंड फोर ऑप्शंस गिवन रहते हैं। आपको क्वेश्चन पढ़ना है, उसको समझना है, you have to understand that particular question and you have to tick mark the correct option. मेरे इस वीडियो से पहले ऑलरेडी मैं दो वीडियोस आपको इसी लेसन से दे चुकी हूँ। पहला one shot revision of this lesson and दूसरा MIQs यानी कि most important questions from the chapter. तो अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाके देख के आइए, सो दैट आप बहुत ईजिली रिलेट कर पाए MCQs से। एंड इसी के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा first multiple choice question. What did Lencho say to his sons after the hail passed? जैसे ही हेल पास हो गई, यानी हेल यानी कि जो आपकी जो बर्फ़ के जो ओले की जो बारिश हो रही थी, जो बर्फ़ के ओले जैसे ही पास हो गए, ख़त्म हो गए, उसके बाद लेंचो ने अपने सन्स यानी अपने बेटों से क्या कहा था? फोर ऑप्शंस, फोर सेंटेंसेज हैं, स्टेटमेंट्स हैं, उन्हें देखते हैं। A, a plague of locusts would have left more than this, the hail has left nothing. उसने कहा कि अगर पूरा प्लेग ऑफ लोकस्ट, लोकस्ट वो इंसेक्ट्स होते हैं जो पूरी फसल को खा जाते हैं, ख़राब कर देते हैं, और अगर उनका प्लेग यानी उनका पूरा अगर प्लेग पूरी झुंड भी अगर आ जाता तो भी एटलीस्ट वो कुछ तो छोड़ देते ताकि उसको जाके हम बेच के मार्केट से पैसे बचा लेते। इस हेल ने, इस ओलों ने, ओलों की बारिश ने तो सब कुछ ख़त्म कर दिया, सब कुछ बर्बाद कर दिया। तो यस, ये बात बिल्कुल पक्की बात है, कही थी किसने? लेंचो ने। तो ये बात उसने कही थी। Next statement, this year we will have no corn, all our work for nothing. उसने अपने बेटों से कहा ये सब देख के कि इस साल हमारी कोई फसल, कोई क्रॉप्स नहीं होंगी, हमारा जितना भी काम था फॉर नथिंग, यानी जितना हमने काम किया था उसका हमें कुछ भी हासिल नहीं होगा, क्योंकि बर्फ़ के ओलों ने जो कि एक घंटे तक ये हेल स्टॉर्म चला उसने सब कुछ बर्बाद कर दिया। तो यस, डेफिनेटली लेंचो ने ये बात भी अपने सन्स यानी अपने बेटों से कही थी। Statement C, there is no one who can help us, अब शायद कोई नहीं है जो हमारी मदद करेगा। तो यस, ये बात उसने बिल्कुल कही थी, लेकिन बाद में कहीं ना कहीं उसको ऐसा फील हुआ था कि God is the only hope, भगवान ही हमारे हैं जो मदद करेंगे, लेकिन उस पर्टिकुलर टाइम पे उसने ऐसा कहा था। Next, will go all hungry this year, ऐसा लग रहा है इस साल हम लोग भूखे मरेंगे। तो यस, ये बात भी उसने डेफिनेटली कही थी अपने बेटों से। तो ऑप्शन है ओनली ए, क्या सिर्फ स्टेटमेंट ए उसने बोला, option B A and B दोनों बोला, ऑप्शन सी बी सी या डी उसने बोला है, या ऑप्शन डी बोल रहे हैं ऑल ऑफ दीज, कि उसने चारों की चारों बातें ही बोली। तो yes, all of these is the right option to this question, क्योंकि उसने ये सब बातें ही बोली थी।
Yes, all of these. उसने ये सारी ही चीज़ें अपने बेटों से कही थी। So option D is the right option for this question. Next question, Lencho is dash when he says that's what they say, no one dies of hunger. अब ये जो सेंटेंस है, ये जो आपका स्टेटमेंट है no one dies of hunger, ये चीज़ लेंचो बोलता है। ये चीज़ कौन बोलता है? लेंचो बोलता है कि कोई भी भूखा नहीं मरता। तो जब लेंचो ने ये स्टेटमेंट बोला वो कैसा फील कर रहा था? ऑप्शन ए, क्या वो डाउटफुल था? क्या उसके मन में कोई डाउट था कि शायद ना कोई भूखा नहीं मरेगा, मैं भूखा मर भी सकता हूँ, नहीं भी मर सकता हूँ? क्या वो डाउटफुल था? नहीं। जब कोई ये चीज़ बोल, बोल रहा है कि no one dies of hunger, कोई भूखा नहीं मरेगा, तो वो डाउटफुल नहीं है, वो बहुत कॉन्फिडेंटली ये चीज़ कह रहा है। क्या तब वो स्ट्रेस था, टेंशन में था? हाँ, टें-, दुखी था लेकिन टेंशन में नहीं था, क्योंकि उसको उम्मीद थी कि भगवान मेरी मदद कर देंगे। क्या वो कंफ्यूज था? No one dies of hunger, आ, कोई ना भूखा नहीं मरेगा। भाई अगर वो कंफ्यूज होता तो ये स्टेटमेंट देता ही क्यों? कोई सीरियस इशू चल रहा है उस टाइम, तो कंफ्यूजन का there is no room. Okay, and last is dismissive. Dismissive यानी जब आप, अगर मैं हिंदी में कहूँ तो जब आप किसी चीज़ को खारिज कर देते हो, हटा देते हो, यानी कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी सिचुएशन जो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, जिसको आप इतनी, इतना वर्थ नहीं मान रहे हो, जिसको आप इतनी कोई वैल्यू नहीं दे रहे हो, इस, इस चीज़ के बारे, इसके बारे में आप इतना इसको कंसिडर नहीं कर रहे हो कि अरे कोई बहुत बड़ी बात है। तो लेंचो कहीं ना कहीं ऐसा फील कर रहा था कि अरे हाँ ठीक है, क्रॉप्स खराब हो गए, ठीक है, कोई मदद नहीं करेगा, सब कुछ बर्बाद हो गया, मानते हैं, लेकिन God is there to help us, there is only one hope in this difficult time, that is God. तो वो कहीं ना कहीं डिसमिसिव था। इस सिचुएशन को उसने आया गाया किया और बोला no one dies of hunger, कोई भूखा भूखा नहीं मरेगा, God is there to help us. तो yes, he was dismissive. What was he? He was dismissive. So the right option to this question is option number D. Okay, so dismissive is the right answer. Next question, what was the family's attitude the night after the hailstorm? जब हेलस्टॉर्म हुई, जब ओलों की बारिश हुई जिस रात को, तो उसके बाद जो फैमिली थी, अ, लेंचो की, उनका कैसा एटीट्यूड, उनका कैसा बिहेवियर था? तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो लोग दुखी तो थे, ठीक है, मानते हैं, लेकिन दे वर सपोर्टिव। वो लेंचो को सपोर्ट कर रहे थे और लेंचो को उन्होंने सोलेस किया, यानी कंफर्ट दिया कि don't worry, don't lose hope, सब कुछ ठीक हो जाएगा। So they, the family was very supportive. तो क्या फैमिली बहुत फ्रस्ट्रेटेड थी, चिड़चिड़ा फील कर रही थी? नहीं, they were very supportive. Optimistic, optimistic का मतलब क्या होता है? When you are feeling positive about something. Optimistic means जब आप पॉजिटिव फील कर रहे हो किसी भी सिचुएशन में, यानी बुरा बुरा नहीं सोच रहे हो। तो येस, कहीं ना कहीं उसकी फैमिली ऑप्टिमिस्टिक थी, इसको टिक कर देते हैं, बट दूसरे ऑप्शंस भी देखते हैं। कॉन्फिडेंट, क्या वो बहुत कॉन्फिडेंट थे? नहीं, अभी ऐसी सिचुएशन नहीं कि वो फुल ऑफ कॉन्फिडेंस है, वो दुखी थे तो कॉन्फिडेंट तो नहीं थे। वर दे फ्यूरियस? फ्यूरियस का मतलब होता है एंग्री। क्या वो बहुत गुस्से में थे? नहीं, वो बिल्कुल गुस्से में नहीं थे, वो बहुत सपोर्टिव थे। They were feeling very positive about the situation और ज़्यादा टेंशन नहीं ले रहे थे। Okay, so option B optimistic is the right option for this question. Okay, next, Lencho's actions in the first paragraph show that he was. जब आप Chapter पढ़ेंगे और उसका फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ेंगे तो आपको ये दिखेगा कि लेंचो कहीं ना कहीं थोड़ा सा फिक्र कर रहा है, फिक्र कर रहा है कि भगवान एक बार अच्छी बारिश हो जाए, बस मेरे कॉर्न, कॉर्न की जो फील्ड है बढ़िया हो जाए, एंड देन उसके बाद मैं बहुत सारे पैसे कमाऊंगा। यस, तो अगर आप पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं वो फिक्र कर रहा है, कंसर्न्ड है किसी चीज़ के बारे में। तो अगर आप देखें, यस, तो लेंचो का जो एक्शन है वो कैसा है, बाफिल्ड है क्या फर्स्ट पैराग्राफ में? बाफिल्ड का मतलब होता है कंफ्यूज्ड। क्या वो कंफ्यूज्ड है? नहीं, he is not at all confused, वो कंफ्यूज्ड नहीं है। उसको पता है कि मेरी फील्ड बहुत अच्छी है, बस गुड अमाउंट ऑफ रेनफॉल मुझे चाहिए। कंसर्न्ड, कंसर्न्ड मतलब कहीं ना कहीं वरिड है, कहीं ना कहीं उसको थोड़ी सी फिक्र है। तो यस, आप कह सकते हो कि फिक्र थी उसको कि रेनफॉल हो जाए ताकि मेरे बढ़िया पैसे मैं कमा पाऊँ। एनकरेज्ड, कहीं ना कहीं वो एनकरेज कर रहा है, किसी चीज़ को बढ़ावा दे रहा है क्या? नहीं, ऐसी एनकरेजमेंट, इनकरेजमेंट की तो कोई बात ही नहीं है। फ्यूरियस यानी कि एंग्री, क्या वो गुस्सा है फर्स्ट पैराग्राफ में? नहीं, ऐसी तो कोई चीज़ नहीं है जिसमें वो फ्यूरियस यानी कि गुस्सा हो रहा है। That means clearly option number B, concerned is the right option for this question. Next, why is Lencho compared to an ox? Lencho को एक ऑक्स से क्यों कंपेयर किया गया, उसकी तुलना एक ऑक्स से क्यों करी गई है? अगर आप लेसन रीड करेंगे तो एक स्टेटमेंट, एक लाइन आएगी कि Lencho is an ox of a man, ox kind of a man. कि लेंचो एक ऐसा मैन है कि जो ऑक्स है। अगर आप ध्यान दें कि ऑक्स क्या होता है, ऑक्स यानी कि काइंड ऑफ बुल, जिसको हम हिंदी में सांड भी कहते हैं। ये कहाँ, ये कहाँ काम आते हैं? फील्ड पर काम आते हैं, यानी कि जब खेती बाड़ी में खेत हल जोतने के लिए ऑक्स काम आते हैं। So ox is a kind of a hard working animal. Yes, तो लेंचो को ऑक्स से इसलिए कंपेयर किया गया क्योंकि लेंचो भी एक हार्ड वर्किंग फार्मर था जो अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए क्या नहीं कर रहा था। यस, इसीलिए लेंचो को ऑक्स से कंपेयर करा गया है। ऑप्शंस देखते हैं। A, to suggest that people underestimated him, ये दिखाने के लिए कि लोगों ने लेंचो को बहुत अंडर एस्टिमेट किया, नीचा दिखाया है, नहीं, इसीलिए कोई इसको एनिमल से कंपेयर नहीं किया है। So first option is not there. Second, to show how hard he worked, ये दिखाने के लिए कि कितना हार्ड, कितना मेहन-, मेहनत से वो काम कर रहा है। तो यस, ये बिल्कुल हो सकता है कि कितना हार्ड उसने काम किया है। C, to insult his intelligence, उसकी इंटेलिजेंस, उसकी होशियारी को इंसल्ट करने के लिए, अ, बेइज्जत करने के लिए उस, उसको ऑक्स से कंपेयर किया गया है, नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। टू एम्फसाइज हिज साइज, उसका साइज बताने के लिए कि क्या वो बहुत बड़ा सा मोटा सा आदमी है इसीलिए उसको ऑक्स के साथ कंपेयर किया गया है, no, that is not the answer. Clearly option B is the right option to show how hard he worked. Okay, next, how did the postman feel when he found the letter? जैसे ही पोस्टमैन को लेटर मिला, उसने देखा कि भाई कोई लेटर आया है जो किस तक पहुंचाना है, गॉड तक, तो उसको कैसा फील हुआ? So did he feel amused? Amused का मतलब होता है जब आपको कोई चीज़ बहुत फनी या फिर इंटरटेनिंग लगती है। तो यस, ऑब्वियसली फर्स्ट एक्शन उसका फनी ही था, ही स्टार्टेड लाफिंग कि भगवान तक ये लेटर कैसे पहुंचाऊं, तो ये एक ऑप्शन हो सकता है। नेक्स्ट, अमेज्ड, अमेज्ड यानी सरप्राइज्ड।
यानी जब आप बहुत सरप्राइज हो के अरे ये कैसे हो गया, तो वो सरप्राइज तो था ही था, लेकिन उससे पहले वो अम्यूज्ड था, हंस रहा था कि अरे भगवान तक कैसे पहुंचाऊं। फ्यूरियस यानी कि एंग्री, क्या वो गुस्से में था कि अरे भगवान तक कैसे पहुंचाऊं भाई, तो ऐसा भी नहीं, वो तो हंस रहा था। सिंपथेटिक, जब आप किसी के लिए बहुत सहानुभूति दे रहे हो कि अरे बेचारा, तो ऐसा तो थोड़ी कोई उसको रिएक्शन था। तो clearly option A amused is the right option for this question. Next, why did the postman laugh heartily? Postman heartily यानी दिल खोल के क्यों हंसा? Options, on seeing a letter address to God, क्योंकि उसने देखा कि कोई लेटर है जो किसको एड्रेस किया गया, किस तक पहुंचाने के लिए बोला गया, गॉड तक, तो वो हंसा कि ऑब्वियसली भाई भगवान तक थोड़ी पहुंचाऊंगा, मर, मरूंगा थोड़ी जाके मैं, यस, क्योंकि भगवान के पास जाना है तो you have to die. Next, on seeing Lencho's condition, Lencho की कंडीशन, उसकी हालत देख के वो बहुत हंसा। पोस्टमैन को नहीं पता कि कौन है लेंचो और उसकी क्या हालत है, तो वो जानता ही नहीं है, तो वो क्यों ही हंसेगा उस बात पे। ही हर्ड अ जोक, पोस्टमैन ने कोई जोक, कोई चुटकुला सुन लिया, तो कोई चुटकुला नहीं था उस टाइम पे। ऑल ऑफ द अबव यानी ऊपर दिए गए सारे ही ऑप्शंस, तो नहीं हो सकता। Clearly option A is the right option, क्योंकि उसने देखा कि किसी ने शायद गॉड को लेटर भेजने के लिए बोला, तो इस चीज़ पर वो बहुत हंसा। Next, why did the post master turn serious on seeing the letter address to God? अब क्योंकि पोस्टमैन ने देखा कि अरे भाई गॉड को लेटर पहुंचाना है, तो उसने अपने बॉस पोस्ट मास्टर को जाके लेटर दिखाया। शुरुआत में वो भी बहुत हंसा, लेकिन बाद में वो थोड़ा सा सीरियस हो गया कि अरे भाई ये लेटर भेजा गया है भगवान तक पहुंचाने के लिए, तो वो सीरियस क्यों हो गया? ऑप्शंस देखते हैं। A, because he realise that Lencho was asking for money, क्योंकि उसको ये चीज़ समझ में आ गई कि लेंचो पैसों की मांग कर रहा है। अब पहली बात तो वो लेंचो को जानता नहीं है, ठीक है, और पैसों की मांग तो कोई भी कर सकता है, इस चीज़ पे सीरियस होने वाली बात कोई नहीं थी, तो ऑप्शन ए तो नहीं होगा। बी देखते हैं, because he realise that Lencho need government's help, क्योंकि कहीं ना कहीं पोस्ट मास्टर को ये चीज़ समझ आ गई कि लेंचो को गवर्नमेंट की, यानी कि हमारी गवर्नमेंट की गवर्नमेंट की ज़रूरत है। यस, तो इसमें गवर्नमेंट का लेना देना कुछ नहीं था, ऑप्शन बी भी नहीं होगा। C, because he realise that Lencho had immense faith in God, क्योंकि कहीं ना कहीं वो लेटर पढ़ के पोस्ट मास्टर को ये समझ आ गया कि लेंचो का भगवान में बहुत फेथ है, भगवान में बहुत विश्वास है, इसीलिए वो कहीं ना कहीं सीरियस हो गया कि नहीं इस मैटर को सीरियसली लेते हैं और मदद करते हैं लेंचो की। तो यस, ऑप्शन सी बिल्कुल हो सकता है। ऑप्शन डी देखते हैं, because Lencho had an important task to do, क्योंकि लेंचो को एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क, कोई काम करना था, तो ऐसा तो नहीं है। So clearly option C is the right option for this question. आपको कई सारे ऑप्शन बहुत यूजलेस लगेंगे, तो आपको उस पर टाइम नहीं वेस्ट करना है, सही ऑप्शन को टिक करके आगे बढ़ना एग्जाम में, otherwise you will waste lot of your time. Okay, Next question, why did Lencho become angry when he counted the money? अब पोस्ट मास्टर सीरियस हो गए कि अरे भाई लेटर मिला है हमारे पास और इस बंदे को पैसे की ज़रूरत है। उन्होंने अपनी खुद की सैलरी लेके सबसे दूसरे एम्प्लॉय से थोड़ा इकट्ठा करके सेवेंटी पेसोस किसको भेज दिए, लेंचो को भेज दिए भगवान के नाम पे कि भगवान ने तुम्हें भेजे। अब ये देखकर लेंचो ने जब पैसे काउंट किए तो वो गुस्सा क्यों हो गया था? तो इसीलिए गुस्सा हुआ था क्योंकि लेंचो को हंड्रेड पेसोस चाहिए थे और मिले कितने, सिर्फ सेवेंटी, थर्टी पेसोस कम थे, इसलिए वो गुस्सा हो गया। So option A, he received forty pesos less than what he had demanded from God. उसको चालीस पेसोस कम मिले उतने अमाउंट से जितना उसने डिमांड किए थे भगवान से। नहीं, चालीस तो नहीं, थर्टी। सो फर्स्ट ऑप्शन नहीं होगा, फोर्टी पेसोस नहीं। ही रिसीव्ड सेवेंटी पेसोज लेस, उसको सेवेंटी पेसोस कम मिले जितने उसने डिमांड किए थे, तो सेवेंटी तो उसको मिले थे, कितने कम मिले थे, थर्टी कम मिले थे उसको, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। ही रिसीव्ड थर्टी पेसोज लेस, तो यस जितने उसने डिमांड किए थे उससे थर्टी पेसोज उसको कम मिले थे, तो that means option C is the right option. He received hundred pesos less, उसको हंड्रेड पेसोज कम मिले, हंड्रेड तो उसने डिमांड ही किए थे, तो पूरे पूरे हंड्रेड थोड़ी कम मिले, सेवेंटी उसको मिले थे, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। That means clearly option number C is the right option for this question. Next, why did Lencho ask God not to send the money through mail? अब क्योंकि उसको सेवेंटी पेसोज ही मिले, थर्टी पेसोज कम मिले, वो गुस्सा हो गया। तो अब उसने एक और लेटर लिखा लेंचो ने गॉड को और कहा कि भगवान इस बार बचे हुए पैसे भेजना, लेकिन मेल के थ्रू यानी लेटर के थ्रू मुझे मत भेजना। ऐसा उसने क्यों लिखा? Because he did not want to come to the post office, क्योंकि उसको दोबारा पोस्ट ऑफिस पैसे कलेक्ट करने नहीं जाना था। नहीं भाई, ऐसा ऐसा तो कुछ भी नहीं था, क्योंकि उसको पैसों की ज़रूरत थी, वो तो कहीं भी जाके ले आए। ठीक है। Option B, because he thought the post office employees had stolen it, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे ऐसा लगा कि मेरे बचे हुए जो थर्टी पैसों थे वो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ ने स्टोल कर लिए, यानी स्टील चुरा लिए, तो ऐसा लगा। तो येस, ये बिल्कुल बात सही है, क्योंकि उसको लगा चुरा लिए है उन्होंने, तभी उन्होंने क्या लिखा लेटर में, सेकंड लेटर में, कि post office employees are a bunch of crooks, उनको चोर कहा, डिसऑनेस्ट कहा, बल्कि बेचारे उन्होंने ही उसकी मदद करी थी। सो यही चीज़ लगी थी, इस वजह से कहा था भगवान मेल के थ्रू मत भेजना, नहीं तो ये पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ दोबारा चुरा लेंगे। So option B is the right option. Because post office was far away, क्योंकि पोस्ट ऑफिस बहुत दूर था, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। नन ऑफ द अबव, यानी ऊपर दिया गया कोई भी ऑप्शन नहीं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। Clearly option B is the right option for this question. Next question, what type of conflict does the chapter highlight? अब कंफ्लिक्ट का मतलब क्या होता है? ये जो वर्ड है कंफ्लिक्ट, इसका मतलब क्या है? कंफ्लिक्ट का मतलब जब दो लोगों के बीच में या दो कोई ग्रुप्स हैं, उन दोनों के बीच में विचार नहीं मिल रहे, ओपिनियंस मैच नहीं खा रहे, वो कुछ बोल रहे हैं, हम लोग कुछ और बोल रहे हैं, जिस वजह से विचार मैच नहीं खा रहे और लड़ाई हो रही है, डिस्कशंस हो रहे हैं, बहस हो रहे हैं, उस सिचुएशन को हम कंफ्लिक्ट कहते हैं। तो बेसिकली इस पूरी चैप्टर में एक कंफ्लिक्ट बताया गया है, मतलब डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस बताए गए हैं। Yes, conflict means difference of opinions.
या फिर व्यूज। ओके, तो किसके बीच में हाईलाइट हुआ है? Option A, conflict between nature and humans. Nature यानी इस कुदरत के बीच में और इंसानों के बीच में क्या कंफ्लिक्ट बताया गया है? तो ऐसा तो कुछ नहीं है। यहाँ पे सिंपल बताया गया कि एक इंसान है लेंचो जिसका भगवान में विश्वास है, तो इसमें कंफ्लिक्ट वाली कोई बात नहीं है, तो ये तो नहीं है। कंफ्लिक्ट अमंग ह्यूमंस, ह्यूमंस के बीचों बीच, इंसानों के बीचों बीच कंफ्लिक्ट, तो यस विचार भगवान के तो नहीं आते क्योंकि भगवान धरती पे नहीं आए आ सकते हैं। यस, इंसान ही हैं जिनके दिमाग में विचार आते हैं और जिस वजह से अलग-अलग विचार आने की वजह से कन्फ्लिक्ट होता है। तो यस, यहाँ पे कन्फ्लिक्ट अमंग ह्यूमंस हम बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर लेंचो कुछ और सोच रहा है और पोस्ट मास्टर कुछ और सोच रहा है। लेंचो सोच रहा है पोस्ट मास्टर ने मेरे पैसे चुरा लिए और पोस्ट मास्टर सोच रहा है बेचारे लेंचो को पैसों की ज़रूरत है, मैं कुछ पैसे इकट्ठा करके भेज दूँ। तो यहाँ पे इन दोनों के विचार अलग हैं, वो उसको चोर समझ रहा है और इसको दुखी लग रहा है पोस्ट मास्टर को कि मुझे चोर बोल रहे हैं जबकि मैंने तो मदद करी। तो कन्फ्लिक्ट अमंग ह्यूमंस हुआ है। Conflict among God and humans, भगवान और इंसानों के बीच में कोई कन्फ्लिक्ट दिखाया क्या? नहीं, भगवान और इंसान के बीच में तो फेथ दिखाया गया है, विश्वास की बात करी गई है। बोथ ए एंड बी, दोनों ए एंड बी की बात हो रही है क्या? नहीं। So clearly option number B is the right option for this question. Next, what is the irony in the story? इस पूरी कहानी में आयरनी क्या है? आयरनी का मतलब होता है विडंबना। विडंबना मतलब फॉर एग्जाम्पल जैसे पोस्ट मास्टर है, उसने तो बेचारे ने मदद करी लेंचो की, लेकिन बदले में उसको क्या मिला? थैंक यू तो मिला नहीं, एक ऐसा लेटर मिला जिसमें उसी को ही चोर बता दिया गया। तो कितनी विडंबना, कितनी आयरनी की बात है कि जिसने मदद करी उसी को ही चोर, बंच ऑफ क्रूक्स बोल दिया गया। So this is the irony in this story कि मदद करने वाला ही चोर साबित हो गया। So Lencho was sad after the hailstorm even though he was one waiting for a shower. Lencho बहुत दुखी था हेलस्टॉर्म के बाद और वो वेट कर रहा था कि कोई शावर हो। यस, तो ये क्या आयरनी है? नहीं, इसमें कोई आयरनी, कोई विडंबना की बात नहीं है। Next, post master laughed at Lencho but arrange money for him. Post master पहले लेंचो पर हंसा लेकिन फिर बाद में उसके लिए पैसे जमा कर लिए, अरेंज कर लिए। तो ये तो उसके रिएक्शंस थे, इसमें कोई आयरनी नहीं है। Next, Lencho blamed the post office employees who in fact helped him. तो लेंचो ने पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज पर ही ब्लेम कर दिया कि वो चोर हैं, they are the bunch of crooks, they have stolen my money, जबकि they are the ones, this is a fact, सच्चाई है कि उन्हीं ने ही उसकी मदद करी थी। ये आयरनी है, ये बड़ी विडंबना की बात है इस लेसन में। तो clearly option C is the right option. Option D बोल रहे हैं there is no irony, lesson में कोई आयरनी, कोई विडंबना की बात है ही नहीं, तो बिल्कुल है, that is why option C is the right option for this question.
Next, the story a letter to God is all about. ये जो स्टोरी है जिसका नाम है a letter to god, ये है किस बारे में? लव, प्यार के बारे में है। टू, एनमिटी, एनमिटी यानी जब आपको किसी से नफरत हो रही है, सामने वाला आपको दुश्मन लग रहा है या आपको जेलेसी हो रही है, that is the feeling of enmity, क्या इस बारे में है? सी, फेथ, यानी क्या विश्वास के बारे में है? या डी, डिपेंडेंस, कि आप किसी पर डिपेंडेंट हो, किसी पर निर्भर हो। तो basically this whole lesson chapter is based on faith, विश्वास के ऊपर है। The theme of the chapter is faith, कि एक इंसान का भगवान में कितना विश्वास है कि उसने उसको, कि भगवान को एक लेटर ही लिख दिया, गॉड को एक लेटर ही लिख दिया, और कहीं ना कहीं भगवान ने पोस्ट मास्टर के रूप में आके उसकी मदद भी कर दी, कम पैसों की की बट की। So this whole entire chapter is about faith, विश्वास के बारे में है। सो ऑप्शंस है ओनली वन, क्या सिर्फ लव के ऊपर है? नो। ओनली थ्री, यस सिर्फ ओनली थ्री। टू, थ्री एंड फोर के बारे में कि टू भी है, थ्री भी है, फोर भी है, नो। या वन, टू एंड थ्री, कि वन, टू एंड थ्री के बारे में। अब आप बोलेंगे कि थ्री जो है यहाँ भी है, यहाँ भी है, लेकिन साथ में इसमें टू, फोर या वन और थ्री भी तो आ रहा है, वन एंड टू भी तो आ रहा है। So that means clearly option B is only the right answer, that is faith. Next, after reading the second letter the postmaster is most likely to have been dash. अब पहला लेटर लेंचो ने लिखा था कि 80 पेसोस की ज़रूरत है, 100 पेसोस की ज़रूरत है एंड भगवान मेरी मदद कर दो। फिर पोस्ट मास्टर ने 70 पेसोस इकट्ठा करके उसको भेज दिए। अब लेंचो ने दोबारा सेकंड लेटर लिखा है और इसमें वो बहुत गुस्सा था। क्यों गुस्सा था? क्योंकि उसने एक्सपेक्ट किए थे कि 100 पेसोज आएंगे लेकिन सिर्फ 70 पेसोज ही आए, तो बहुत गुस्सा था और उसने उसमें लिख दिया कि पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ ये लोग बंच ऑफ क्रूक्स है, भगवान इस बार मेल के थ्रू मुझे पैसे मत भेजना, किसी और के थ्रू करना। अब जब ये चीज़ पोस्ट मास्टर ने सेकेंड लेटर में पढ़ी तो उनको कैसा फील हुआ? ए, वॉज ही अलार्म्ड, क्या वो अलार्म्ड हो गए, चौकन्ने हो गए थे कि अरे कुछ गलत होने वाला है? अलार्म्ड यानी चौकन्ना, तो ऐसा तो कुछ फीलिंग नहीं थी। नेक्स्ट बी, ऑफेंडेड, ऑफ क्या उनको ऑफेंडेड फील हुए? वो ऑफेंडेड मीन्स जब आप बहुत अपसेट, दुखी हो गए, तो यस कहीं ना कहीं वो बेचारे बहुत ऑफेंडेड फील हुए होंगे, क्योंकि उनको लगा होगा कि लेंचो बहुत खुश होगा, लेंचो बहुत ग्रैटिट्यूड यानी शुक्रगुजार होगा कि चलो उसकी मदद हो गई, लेकिन उसने तो हमें ही चोर ठहरा दिया, बंच ऑफ क्रूक्स कह दिया। तो यस कहीं ना कहीं बेचारे पोस्ट मास्टर बहुत ऑफेंड हुए होंगे सेकंड लेटर पढ़ने के बाद। तो ये कहीं ना कहीं एक राइट ऑप्शन है। थर्ड, डिस्ट्रेस, टेंशन में आ गए होंगे क्या? टेंशन क्यों होएगी? टेंशन किसी चीज़ की तब होती है जब हमें लगता है वो चीज़ हो नहीं पाएगी, अब मैं क्या करूँ। वो दुखी थे, कहीं ना कहीं अपसेट हो गए। बिविल्डर्ड, बिविल्डर्ड मीन्स कंफ्यूज्ड, क्या वो कंफ्यूज्ड थे? कंफ्यूज तब होते हो जब आपके सामने चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं। उनको पता था कि वो इसीलिए हमें चोर कह रहा है क्योंकि उसके पास पूरे हंड्रेड पेसोज नहीं पहुंचे, सिर्फ सेवेंटी पेसोज पहुंचे, तो इसमें कंफ्यूजन की कोई बात ही नहीं थी। तो he was not bewildered, he was not confused, he was upset, offended. उनको दुख हुआ कि अरे हमने मदद करी और वो हमें ही चोर कह रहा है। So that means clearly option number B is the right option for this question, that is offended. Okay, So children, here we come to the end of this session. I hope आपको MCQs इस लेसन के बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। मैंने MCQs के थ्रू आपको काफ़ी स्टोरी भी समझाने की कोशिश करी ताकि आपने अगर summary का वीडियो नहीं भी देखा है तो कहीं ना कहीं आप रिलेट कर पाएँ एंड आपको स्टोरी सीक्वेंस में समझ में आ जाए। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मेरे पहले के दो वीडियोस भी आपको देखना बिल्कुल नहीं भूलना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाइए और करिए ताकि आपको सारे अपडेट्स टाइमली मिले। तब तक के लिए stay tuned, bye bye and take care.